जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं मार्च माह 2020 के धनु राशि फल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए ये मार्च का महीना कैसी कैसी अवस्थाएँ लेकर आएगा, आपके कार्यक्षेत्र में कैसा होगा, आपके करियर में कैसा होगा, आर्थिक जीवन आपका कैसा रहेगा इस महीने, प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, पारिवारिक जीवन और स्वास्थ्य। साथ ही जानेंगे वीडियो के अंत में एक ऐसे उपाय के बारे में जो इस महीने को आपके लिए खास बना सकता है। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ और पास में जो घंटी का बटन है उसको ज़रूर दबाएँ। इससे हमारी सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सकेगी। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि इस महीने में कौन-कौन से ग्रह सक्रिय अवस्था में रहेंगे। तो देखिए, ये जो महीना है धनु राशि के लोगों के लिए आपका दूसरा भाव, आपका चौथा भाव, आपका छठा भाव सक्रिय अवस्था में रहेगा। सबसे पहले ये जानना जरूरी है कि कौन से ग्रह बदलेंगे और ये जो भाव हैं ये क्या-क्या, कौन-कौन से भाव हैं जो आपके जीवन में अहम भूमिका निभाते हैं। तो एक तो देखिए, चार ग्रह राशि बदलेंगे, सूर्य, मंगल, शुक्र और बृहस्पति, और ये इन तीन भावों में रहेंगे, दूसरे, चौथे और छठे भाव में। जो कुंडली में दूसरा भाव होता है वो वृषभ राशि का होता है, जिससे हम वाणी को देखते हैं, धन लाभ को देखते हैं या संचार क्षमता का पता लगाते हैं। वहीं अगर चौथे भाव की बात करें तो ये चौथा भाव जो होता है ये सुख का भाव होता है, माता का भाव होता है। और छठा भाव अगर देखें तो छठा भाव से हम रोग शत्रु का भाव इनको मानते हैं। तो इस महीने में ये तीन भाव सबसे ज़्यादा सक्रिय रहेंगे और इन्हीं तीन भावों के अनुसार इस महीने में आपको फल की प्राप्ति होगी। तो सबसे पहले हम आपके कार्यक्षेत्र के बारे में बात करेंगे कि आपका कार्यक्षेत्र कैसा रहेगा। तो देखिए, अगर धनु राशि के लोग काफ़ी दिनों से परेशान थे और सोच रहे थे कि करियर अच्छा नहीं चल रहा है या अच्छा करियर नहीं मिल रहा है, रोजगार नहीं मिल रहा है, किस तरह से हमारी गाड़ी पटरी पर लौटेगी, ये वो महीना होगा जब आपकी जो गाड़ी है वो पटरी पर लौटेगी। बस आपको ध्यान रखना है, किसी भी काम को करने में जल्दबाजी नहीं दिखानी है, अपने काम को अच्छे से सोच समझ कर करना है। जल्दबाजी दिखाएंगे तो काम आप बिगाड़ सकते हैं, लेकिन अगर शांति से अपने कामों को करेंगे तो वक्त से पूरे भी होंगे और सही भी होंगे। इस राशि के लोग अपने कार्यक्षेत्र में अपने काम की अधिकता के कारण अगर परेशान थे तो आप एक सही रणनीति बनाएं जिससे ऐसी परेशानियों से बच सकें और इसके चलते आपको सुकून भी मिलेगा, अपने काम भी समय पर कर पाएंगे और वो जो काम है वो भारी भी नहीं लगेंगे। इस महीने आपको अपने बॉस के द्वारा आपके ज़रूरी कामों में आपको मदद भी दी जाएगी। तो अपने बॉस से आप ज़रूर संपर्क साधें। अगर आपको काम बहुत ज़्यादा लग रहा है तो उनकी आप मदद लेंगे, उनको आप बताएंगे तो ज़रूर मदद मिलेगी आपको, जिसके कारण अपने काम को पूरी शिद्दत से कर पाएंगे, शांति से कर पाएंगे, अच्छे से कर पाएंगे। अगर आप अपने ऑफिस के किसी काम को लेकर कोर्ट कचहरी के चक्कर काट रहे हैं तो ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। आपको इस महीने में उसका नतीजा आ सकता है, रिजल्ट मिल सकता है और अधिकतर 99 परसेंट ये जो रिज़ल्ट होगा आपके पक्ष में होगा। इस महीने में आपके व्यवहार में भी काफ़ी पॉजिटिविटी आएगी। आपके व्यवहार में सकारात्मकता देखी जा सकती है, जिसके कारण आप अपने ऑफ़िस में अपनी टीम के लोगों के साथ ज़्यादा घुल मिल पाएँगे और उनके साथ एक अच्छा सामंजस्य बिठा पाएँगे। जो जातक व्यापारी हैं, चाहे आप बड़ा व्यापार करते हैं, चाहे आप छोटा व्यापार करते हैं, तो आपका कोई करीबी मित्र आपके कारोबार को बढ़ाने के लिए ज़रूरी सलाह दे सकता है, कुछ ऐसी चीज़ें आपको बता सकता है जो आपके बेहद काम आने वाली हैं। और जो साझेदारी में बिज़नेस करते हैं, यानी पार्टनरशिप में बिज़नेस करते हैं, उनको थोड़ा सा संभल कर इस महीने ज़रूर रहना होगा, क्योंकि ये महीना साझेदारी बिज़नेस करने वाले लोगों के लिए अच्छा व्यवहार करने का महीना होना चाहिए। आप अपने साझेदार से, आप अपने बिज़नेस पार्टनर से अच्छा व्यवहार करके चलेंगे तो आप अच्छे से इस महीने को एंजॉय कर सकते हैं, यानी लाभ कमा सकते हैं। लेकिन अगर आप दोनों के बीच में कोई मतभेद चल रहा है तो सबसे पहले उस मतभेद को आप समाप्त करें, वरना वो आपके बिज़नेस को नीचे लेकर जा सकता है। पहले मतभेद सुलझाएँ, उसके बाद अपने काम पर आप ध्यान देंगे तो आप उसमें आप प्रॉफिट पा सकते हैं। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखकर आप इस महीने में काम करें। अब जानते हैं आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में, क्योंकि आर्थिक स्थिति ही हमें मजबूत बनाती है और जीवन में आगे काम करने के लिए भी प्रेरणा देती है। तो अगर आर्थिक स्थिति की बात करें तो देखिए, ये महीना ठीक ठाक आपके लिए आर्थिक स्थिति को लेकर रहेगा। इस महीने आप अपने भविष्य से जुड़ी कुछ योजनाओं पर निवेश करेंगे। जो आप काफ़ी दिनों से कुछ निवेश करने की प्लानिंग कर रहे थे, तो ये महीना होगा उन्हें कारगर करने का। इसके लिए आपको कुछ खर्चों पर लगाम लगानी होगी, अपने कुछ ऐसे खर्चे रोकने होंगे जो आपको आर्थिक स्थिति से नीचे ले जाते हैं। और ये महीना देखिए, कुछ दवाइयों पर भी खर्चा आपका हो सकता है और आपकी संतान के ऊपर भी ये खर्चा हो सकता है। अगर आपके बच्चे हैं और वो पढ़ते हैं तो उनकी शिक्षा पर इस महीने आपको खर्च करना होगा। तो इसलिए अपने पैसों से जुड़ी कोई अच्छी डील होने की जो संभावना है उसको बचा कर रखें। बच्चे की शिक्षा पर आप इस समय, इस महीने में खर्चे करेंगे, जिसके चलते आर्थिक स्थिति में भी सकारात्मक बदलाव दिखाई देंगे आपको। और वहीं इस महीने कुछ लोग अपने घर की साफ सफाई, उसके रेनोवेशन का काम भी करा सकते हैं, जिसकी वजह से जो बैलेंस है उसको बनाकर रखना बहुत ज़रूरी होगा अपने खर्चे और अपनी आमदनी के बीच में। अगर आप नौकरी करते हैं और किसी संस्था से जुड़े हुए हैं तो इस महीने आपको अपनी सैलरी में इजाफा होने की पूरी संभावना बनी हुई है। इजाफा ज़रूर दिखाई दे सकता है, जिसे देखकर आपको काफ़ी तसल्ली मिलेगी। अगर आप सोचते हैं कि बचत करने में आप सक्षम नहीं हो पा रहे हैं, बचत नहीं कर पा रहे हैं, और तो आपको राय ज़रूर लेनी चाहिए किसी से, अपने जीवन साथी को इस बारे में ज़रूर बताना चाहिए, उनकी राय ज़रूर लेनी चाहिए। और अगर आप शादी नहीं हुई है तो अपने माता पिता से आर्थिक स्थिति के बारे में पता करें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। धन को संचित करने का कोई अच्छा उपाय आपको निश्चित तौर पर मिल ही जाएगा। तो इन चीज़ों पर आपको इस महीने ज़रूर ध्यान देना होगा।
अब हम जान लेते हैं आपके प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन और पारिवारिक जीवन के बारे में। तो सबसे पहले प्रेम विवाह और विवाह की अगर देखिए बात करें तो दोनों ही मोर्चों पर आपको संभल कर चलने की आवश्यकता होगी, क्योंकि ग्रह नक्षत्रों की जो स्थिति है वो प्रेम जीवन में विवाद की स्थिति बना रही है, तो थोड़ी सावधानी आपको ज़रूर रखनी होगी। इस महीने में आपके जोड़ीदार के साथ आपके वैचारिक मतभेद हो सकते हैं, जिसके कारण दोनों के बीच की जो स्थिति है वो डगमगा सकती है। जो लोग लंबे समय से प्रेम संबंध में हैं और शादी करने का विचार बना रहे हैं, उनको भी इस महीने में कुछ परेशानी आ सकती है, क्योंकि आपकी माता आपके रिश्ते को मानने से इनकार कर सकती है, माता की तरफ से कुछ ऐसी ही प्रॉब्लम आ सकती है। तो आपको एक दूसरे को शांति से रहकर स्थिति को निपटने की कोशिश करनी होगी, तो कोई ना कोई सही रास्ता ज़रूर निकल आएगा। और जो सिंगल हैं, किसी से प्रेम करते हैं, जुबां पर बात नहीं ला पा रहे हैं, तो वो ज़रूर प्रपोज कर सकते हैं। और वहीं शादीशुदा लोगों की बात करें तो किसी तीसरे व्यक्ति से उनको सावधान रहना होगा, किसी रिश्तेदार से उनको सावधान रहना होगा। कोई रिश्तेदार आपके बीच में दूरियाँ पैदा करने की कोशिश कर सकता है, तो इन चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो अपने जो स्थिति है, वैवाहिक जीवन है, दाम्पत्य जीवन है, प्रेम जीवन है, उसमें स्थितियों को आप नॉर्मल कर सकते हैं। पारिवारिक जीवन की बात करें तो पारिवारिक जीवन ठीक ठाक आपका इस महीने रहेगा। आपके पिता की, पिताजी के पक्ष का कोई, इस महीने में आपके पिता की तरफ से कोई रिश्तेदार, पिताजी के पक्ष का कोई रिश्तेदार आपसे आर्थिक मदद भी मांग सकता है। तो देखिए, अगर आप किस पैसे देने की हालत में हैं तो विश्वसनीयता ज़रूर जांच लेनी चाहिए आपको कि वो व्यक्ति आपको पैसे वापस लौटा सकता है या नहीं, वरना ऐसा भी हो सकता है कि आपका पैसा फंस जाए। तो इसीलिए इन चीज़ों की तरफ ध्यान दें। और देखिए, धनु राशि के कुछ जातक इस महीने में घूमने भी जा सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी अच्छा समय होगा। आप अपने रिश्तेदारों से मिल सकते हैं, प्रफुल्लित समय आपके लिए रहेगा। जिन जातकों के बच्चे अभी छोटे हैं उन बच्चों का आपको ज़रूर विशेष ध्यान रखना होगा, उनकी तबीयत इस महीने में थोड़ी बिगड़ सकती है। और देखिए, आपको अपने पिता के बीच में भी बहस को लेकर थोड़ी सावधानी रखनी होगी। किसी भी तरह की बहस में आपको नहीं पड़ना है, वरना इस बहस के कारण आपका जो माहौल है घर का वो खराब हो सकता है। इसलिए इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। अपने सीमाओं को बिल्कुल ना लांघें, जिससे उनके दिल को ठेस पहुँच सकती है। इस महीने में आपके पड़ोसियों के साथ आपका रिश्ता अच्छा रहेगा, परिवार के सदस्यों के साथ अच्छा रिश्ता रहेगा और इस महीने आप अपनी बोलने की कला से हर मामले को बड़ी आसानी से संभाल भी सकते हैं। अब हम जानते हैं आपके स्वास्थ्य के बारे में, क्योंकि स्वास्थ्य एक ऐसा विषय है जो आपके लिए पूरा ज़रूरी होता है। अच्छा स्वास्थ्य ही अच्छे काम करा सकता है। तो इस महीने में स्वास्थ्य को लेकर थोड़ी सतर्कता ज़रूर रखनी होगी। आ, कुछ जोड़ों से संबंधित बुजुर्गों को समस्या हो सकती है। और देखिए, इस महीने आपको वाहन भी सावधानी पूर्वक चलाना होगा, सतर्कता ज़रूर बरतनी होगी। आप लोगों की बातों को ध्यान से सुनें और दोस्तों के साथ अगर पार्टी में जाते हैं तो ऐसी चीज़ों का सेवन ना करें जो स्वास्थ्य के लिए ठीक नहीं है, वरना स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानी हो सकती है। सुबह जल्दी उठकर योग ध्यान ज़रूर करना चाहिए आपको, मानसिक रूप से खुद को स्वस्थ आप रख पाएंगे। तो अगर हम ओवरऑल इस महीने की बात करें तो ये महीना आपके लिए आर्थिक पक्ष में बदलाव लाने की तरफ भी कहता है, लेकिन बच्चों की सेहत का ध्यान रखना होगा और इस महीने में विभिन्न क्षेत्रों में इस आपको कई तरह के अच्छे लाभ भी देखने को मिलेंगे। तो महीना आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। अब हम जानते हैं उस उपाय के बारे में जो इस महीने आपको करना चाहिए। इस महीने में आपको प्रतिदिन सूर्योदय के समय गायत्री मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। अगर आप 108 बार गायत्री मंत्र का जप करते हैं तो बहुत अच्छा रहेगा। ये महीना आपको बहुत कुछ देकर जा सकता है। गुरु गायत्री मंत्र का आप जप करते हैं तो देखिए बृहस्पति देव की कृपा आपके ऊपर बरसनी ही बरसनी है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।